Good morning friends, I am advocate Amit Kumar Gupta. अपने income tax के केसेस की सीरीज़ में आज जो मैं केस आप लोगों के सामने डिस्कस कर रहा हूँ वो केस दिल्ली ITAT की SMC 1 bench ने डिसाइड किया है। केस का नाम है Dheeraj Yadav versus income tax officer और ये केस 85 ITR page number 43 पे रिपोर्ट हुआ। ये केस section 148 के नोटिस को लेके है। ASSESSING OFFICER ने जब Assessee को section 148 का नोटिस इशू किया तो section 148 के नोटिस को इशू करने के दो कारण EO साहब ने बताए। पहला कारण ये बताया कि Assessee ने अपने बैंकों में कुछ कैश जमा किया है ICICI bank में 11,07,160 रुपये के करीब, और कुछ Assessee ने को कमीशन इनकम मिली है 2,500 रुपये के करीब, जो कि Assessee ने अपनी रिटर्न फाइल नहीं की और इसलिए जो है ये दोनों इनकम एस्केपिंग का पार्ट है। बाद में AO ने एक्स पार्टी ASSESSMENT कर दिया और इन दोनों फिगर्स को Assessee की इनकम में ऐड कर दिया। Assessee ने ASSESSMENT के दौरान AO साहब को ये बताया था कि Assessee जो है वो हार्डवेयर का काम करता है और Assessee ने कई बार अपने बैंक में से कैश निकाला और कैश जमा किया। जितना भी कैश ये जमा किया गया है ये Assessee की सारी इनकम को रिप्रेजेंट नहीं करता, क्योंकि Assessee ने कुछ खर्चा भी किया है, कुछ परचेजेस भी की हैं और कुछ सेल भी किया है। लेकिन AO साहब ने Assessee की ये बात नहीं मानी और सारा का सारा 11,07,160 रुपये का एडिशन कर दिया और कुछ 700 रुपये के करीब जो है वो इंटरेस्ट इनकम का एडिशन कर दिया। Assessee जब CIT appeal साहब के पास गया तो Assessee ने ये कहा कि Assessee ने पहली बात तो 11,07,000 रुपये कैश जमा नहीं किया है। Assessee के जो बैंक में टोटल कैश जमा हुआ था वो 11,49,000 के करीब जो है वो जमा हुआ था। दूसरी बात, जब section 148 का नोटिस मिला तो ये कहा गया कि Assessee ने 2,500 रुपये के करीब कुछ कमीशन कमाया है, लेकिन बाद में उस कमीशन इनकम का एडिशन नहीं किया गया, कुछ 750 रुपये का इंटरेस्ट इनकम का एडिशन किया गया। तो ये दलील दी गई कि AO ने नोटिस इशू करते वक्त जो रीजंस रिकॉर्ड किए थे वो भी गलत रिकॉर्ड किए थे, क्योंकि जो टोटल कैश जमा किया गया वो करीबन 11,49,000 किया गया था, लेकिन जो नोटिस में लिखा गया वो 11,07,000 रुपये लिखा गया। तो इसका मतलब ये है कि AO ने नोटिस इशू करने से पहले फैक्ट्स को एग्जामिन भी नहीं किया था, माइंड अप्लाई करने की तो बात बात की आती है। लेकिन बहरहाल जो CIT appeal साहब थे उन्होंने भी Assessee की बात नहीं मानी और AO के ऑर्डर को अपील रखा। इसीलिए Assessee जो है वो अपनी गुहार लेकर के दिल्ली ITAT में गया। जब ITAT ने पूरा मैटर को एग्जामिन किया तो उन्होंने पाया कि जो ASSESSMENT AO ने की है वो BAD IN LAW है। उसका रीज़न उन्होंने ये दिया कि नोटिस इशू करते वक्त जो ASSESSING OFFICER होता है उसको पूरे फैक्ट्स को एग्जामिन करना होता है और जो इन्फॉर्मेशन उसके पास होती है और जो Assessee की पूरी स्टेटमेंट होती है उसके बीच में उनको एक नेक्सस जो है वो दिखाना होता है, लाइव लिंक स्थापित करना होता है कि वास्तव में ये इनकम एस्केपिंग ASSESSMENT है भी या नहीं। इस केस में बैंक स्टेटमेंट AO साहब के पास थी, उनको इन्फॉर्मेशन मिली कि 11,09,000 कैश जमा हुआ है और इवन बैंक स्टेटमेंट होने के बाद भी उन्होंने ये वेरीफाई नहीं किया कि 11,09,000 कैश जमा है या 11,49,000 जमा है। और ASSESSMENT करते वक्त भी उन्होंने जो कमीशन इनकम थी उसको ऐड नहीं किया। तो इसका मतलब ये था कि the assessing officer does not have the reason to believe that the income has been escaped in the assessment year 11-12 in the case of the assessee. So when the additions are made purely on the basis of the information received and without applying the mind, then in those cases the assessment order passed by the assessing officer cannot be sustained in the eyes of the law, and consequently the Delhi ITAT deleted the addition made by the assessing officer and gave the relief to the assessee. Friends, once again I am repeating the name of the case. The name of the case is Dheeraj Yadav versus Income Tax Officer, and this case has been reported in 85 ITR at page number 43. Friends, I appeal to you that if you wish to receive my notifications for the future videos, then you can subscribe my channel and press the bell icon so that you can get the notifications for the new lectures. Thank you friends. Thank you.